Hello friends, SHANKI kitchen में आपका स्वागत है। आज मैंने मसाला स्वीट कॉर्न्स बनाए हैं और फ्रेंड्स हम इन्हें वैसे ही बनाएंगे जैसे मॉल्स थिएटर्स में मिलते हैं। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए इस मसाला स्वीट कॉर्न्स की रेसिपी को शुरू करते हैं। मैंने एक कप स्वीट कॉर्न्स लिए हैं। सबसे पहले स्वीट कॉर्न्स को उबाल लेते हैं। पानी गर्म होने के बाद इसके अंदर कॉर्न्स डाल देते हैं। साथ में थोड़ा सा नमक डालेंगे। एक बार मिक्स कर लेते हैं और हमें इन्हें तीन से चार मिनट के लिए पानी में बॉईल करना है। बीच बीच में चलाते रहिएगा। तीन से चार मिनट हो गई है। आप देखिए इनका कलर चेंज हो गया है। अभी हम गैस को बंद कर देंगे और स्वीट कॉर्न्स को हम छान लेंगे। छानने के बाद हम इन्हें कढ़ाई में डाल देंगे। साथ में एक चम्मच बटर डालेंगे। फ्लेम को लो रखेंगे। लो फ्लेम पर हम इन दोनों को एक मिनट के लिए सोटे कर लेंगे। बटर डालने से स्वीट कॉर्न्स में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। आपको सिर्फ बटर का ही यूज़ करना है। एक मिनट तक आप इन्हें लगातार चलाते रहिए। एक मिनट हो गई है। अभी हम गैस को बंद कर देंगे और थोड़ी देर के लिए आप इन्हें ऐसे ही चलाते रहिए। अभी हम इसके अंदर लाल मिर्ची का पाउडर डालेंगे। मिर्ची को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी हम इसके अंदर स्वादानुसार नमक डालेंगे, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मैंने आधा नींबू लिया है, नींबू का रस डाल देते हैं। नींबू का रस डालने से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, मेरे गर्मा गर्म स्वीट कॉर्न्स एकदम रेडी हैं। अभी हम इन्हें सर्व करेंगे। और फ्रेंड्स, आप इन्हें जब भी सर्व करें तो गर्मा गर्म कीजिएगा। ये गर्म खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और ये वैसे ही बन के तैयार हुए हैं जैसे हमें मॉल्स थिएटर्स में मिलते हैं। और आपने देखा इन्हें बनाना कितना आसान है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यदि आपको पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए कि मेरे आने वाली हर नई वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। और मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि कैसी लगी आपको। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। Bye bye.